किसान भाईयों ये बरगा बेहाधिक कम दाम पर हम आपके लिए उपलब्द करवा रहे हैं पूरे भारत में हमारी सप्लाई चल रही है कैसान डिलूरी की बिवस्था है कि कितना लंबा गढधा हो गया है पूरा सम आपको मुबाईल का फ्लेज जला की दिखाएंगे क्योंकि कि गढधा इतना जादा हो गया कि अंदर अधेरा आ रहा है कि सान भाईयों मुबाइल का फ्लेज जलाने पर भी नहीं आ पा रहा है क्योंकि हाई इसकी घहराई जादा हो गया deugel समें टाल दीजिए देख लिजिए पूरा बनगा चल गया यह पांच फीट प्लस का हो गया बास करिए रहन दीजिए नमस्कार किसान भाईयों हाइटेक किसान यूटूब चैनल पर आप सबका स्वागत है किसान भाईयों आज हम आपके लिए एकदम बेहदी मजबूत और टिकावू गढधा खुदने की मसीन लेकर आए हुए हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यह हमारे दो भाई लोग यहाँ पर आपको मसीन का प्रैक्टिकल दिखा रहे हैं कि मसीन किस तरह से वर्क करती है यह गढधा किस तरह से आपके लिए एकदम जल्दी से आसानी से खोती है देखिए थोड़ा से मिट्टी पे कंकड आ गया इसलिए कट कट बोल है फिर भी यह मसीन आसानी से चल रही है किसान भाईयों इधर भी आप देख सकते हैं यह वाली जो मसीन है बरगा है थोड़ी सी छोटी साइज की है जो इसका होल का साइज है वो थोड़ा सा पतला है और यह जो होल बन रहा है यह थोड़ा सा चोड़ा होल है किसान भाईयों ये बरगा बेहाधिक कम दाम पर हम आपके लिए उपलब्द करवा रहे हैं पूरे भारत में हमारी सप्लाई चल रही है कैसान डिलूरी की बिवस्था है आपको जो 15-20,000 की मसीने आती हैं इलेक्ट्रीक और डीजल पेट्रोल से चलने वाली वो लेनी की जरूरत नहीं है अगर आप ये मसीन लेते हैं तो आपका काम बहुत जल्दी से होगा आपका लेबर कास्ट भी बचेगा आपका समय भी बचेगा जैसे कि आप देख सकते हैं गड़े में तो अधेरा है लेकिन ये चार फिट का गड़ा है इसी मसीन से खोदा गया है और इधर भी खुदाई चल रही है किसान भाईयों हाइटेक किसान का जो काम है बेहा दिमानदारी से हम सारी चेज़े आपके लिए प्रोवाइड करवाते हैं यहाँ देखिए यहाँ भी गड़े की साइ़ काफी जादा हो गई है जैसा कि यह कलीम भाई है हमारे यह गड़ा खोद रहे हैं और यह अखलेस जी है कलीम भाई ज्यादा मोटे हैं इसलिए इनके लिए इनको बड़ी मसीन दी गई है और अखिलेश थोड़ा सा दुबले पतले हैं इसलिए ने छोटी मसीन दी गई है यह बगल में एक बर्बा भी रखा हुआ है तो इस वीडियो का बनाने का किसान भाईयों बस एक ही मतलब है कि आप देख सके कि कितनी इमान कांदारी से काम होता है हमारा और हम जो भी चीज आप के लिए लेकर आते हैं वह एकदम प्रैक्टिकल दिखाने के बाद ही हम आपको सजेस्ट करते हैं काब लीजिए आप देखिए थोड़ा से कली भाई बर्गा उठाईयों तो आप देखिए इसकी साइज लगबग चार 10 फिट का हैंडल है और पूरा मिट्टी भरा हुआ है मिट्टी बहल करिए अफ्रवास बर्गा उसके अंदर डाल दीजी गड़्े के अंदर आप देखिए किसान भाईयों चार फिट की हाइट है डंडे की जो हैंडल है और बर्गे की हाइट है और लगबग डेढ़ फिट मतलब कि चार फिट प्लास गड़ा हो चुका है यह पूरा हैंडल समेत उस गड़े में चला जा रहा है और मिट्टी भी आप देख सकते हैं कि कितनी जादा मिट्टी निकल गई है दोनों तरब से यह छोटे साइच का बनगा है यह बड़े साइच का है यह दोनों हमारे पास उपलब्द हैं और हमारी सप्लाई पूरे भारत में चल रही है आप दिये गे नंबर पर हमसे संपर करके अपना आडर बुक कर सकते हैं अगर किसी कारण वस फोन नहीं उठता है तो आप वाटस अप पर भी मैसेज करके अपना आडर बुक कर सकते हैं कैसान डिल किसान भाईयों मुबाईल का फ्लेश जलाने पर भी नहीं आ पा रहा है क्योंकि इसकी गहराई जादा हो गया इसलिए पूरा अधेरा आ रहा है इसमें लेकिन आप मिट्टी देखके और ये बरगा जो पूरा हैंडिल समेथे डाल दीजिए देख लीजिए पूरा बरगा चल है कि हाई-टेक किसान का जो वर्क है पूरी मानदारी के साथ होता है हमारे यहां कोई फ्राड इसका काम नहीं होता है तो किसान भाईयों के साथ ताकि उनकी जरूरत अगर इस सीच की हो तो मगा सके बहुत जल्द आप से और नई वीडियो मुलाकात होगी तब तक के लिए जै हिन जै भारत क्या चीज अबियंद भी इसची जैज है कोई ज्यादा सीगरण मोटे ताजय हो करके खो़ है हमने बहुत बड़ा चीज है कलीम भाई अपना रीवू दे रहे हैं practice बढ़िया छीज है कलीम भाई हमारा काम ही ही है चेट बागा किसान का जो भी कीसान का जो भी चीज लाएं किसानों के लिए नहीं तो यह सर्व बहुत सही चीज है रहे चीजे देख सकते हैं कलीम भाई यह बहुत अच्छी चीजे खोदने में पांच मिर्ट नहीं लगा है चलिए किसान भाईयों आज की वीडियों बस इतना ही बहुत जल्द मुलाकात होगे के लिए वीडियों में तब तक के लिए जय हिन जय भारत